जो Right to Information Act है जो सुचना का अधिकार है वो बहुत बड़ा हतियार सा लेकिन वह हतियार आज गुजरात में किस स्थिति पे पहुंचा है उसके लिए हमारे साथ बात करने के लिए हैं पंकजबाई पंकजबाई मैं जानना चाहूंगा कि आज कि स्थिति में गुजरात में कैसे वर्क कर रहा है अधिकाभी जो गुजरात में हैं 2005 के बाद एक्ट आया उनके बाद थुड़ा सा चला अब परिस्थिति ऐसी है कि लोग का आई टे करने के लिए सूच भी नहीं सकते अधिक बाद तो यह एक्ट है उस एक्ट को जान बूज कर इतना खोखला कर दिया गया कि गौवर्मेंट का या सरकारों का ब्रस्थाचार बाहर ना आपाए यह बात तुम्हारी सही है कि जो उनको बोखला ऐसे बना गया जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि जब हमारे यहां गुज्रास के अंदर आर एंदास के बाद कहीं कमिशनर लोग आये हैं कमिशनर कम से कम मैं आपको बता हूं कि 2005 से लेकर 2022 तक चितने कमिशनर आये इसमें एक दो के बात करते हुए सबी लोग मुख्यमंत्री कारे से भी आये जो मुख्यमंतरी कारें में काम करते थे बात में वो लोग ने वुरुत होने के बाद इनको महायति कमिश्णर की खुर्शी पर बिठाया गया याने कि इत बात समझो कि इसमें क्या ओला मामला है ब्लेक लीश करने के कैट में कोई जोप़े नहीं है मैं आपको बता हूं अब दिन मेहीने पहले भी अर्टी फाइल किया था ढूं सिएडी में ब्लेक लिश्ट पुले कि कोई जोप़े नहीं साथ कर रहे हुआ है के अंदर कमिशनर के पर कोई आज भी नहीं है यानि कि कमिशनर को इसी आथर्टी नहीं है कि इसको कंट्रोल में रखे या एक में भी प्रोविजन नहीं लिए आने कि वह भी एक अगर आप कमिशनर कर दिया तो किसके पास जाना पड़ेगा मुझे आइक्ट में कहीं पर भी ब्लेक लिस्ट नहीं दिखा बावजुद इसके उन्होंने ब्लेक लिस्ट कर दिया नहीं है तो उन्होंने कर दिया तो इनके खिलाब कारेवाई करने के लिए जाना पड़ेगा आप गवर्नर को जाके बूल सकते हो कि महाहिती कमिशनर को हटाने का पावर और राश्पती के पास है अगर गवर्नर इसका इंक्वारी करेगा बात भी वह राश्पती को बेजे दूसरी इनके पहले में आपको बताओ के दो जो महाहिती कमिशनर थे जो एपली केबल नहीं थे तो भी इसको एपवाइट किया गया था स्री देवी करके था और एक पंचासरा करके दोनों को हाई कोट ने निकाल दिया था इस ताइम के यह आप एपली के बल नहीं हो तो यह बात मीं चाहिए को बैखम बाषवक करते हैं जो एक बार से चले जाते हैं आए قूरिंव कर देतल के यह सब्गें उनके पास यह पावर नहीं होने के बावजुद यह पावर का यूज़ कर रही है कि उनके खिलब कारेवाई होने चाहिए पंकज भाई क्या ऐसे हालातों के चलते गुजरात में से ब्रस्टाचार आप लोग खोज पाते हैं या बहुत टेड़ी खीर हो गई है इसमें क्या है दो तीन चीद में दो चीद तो आपको बताऊंगा कि एक तो करप्शन निकल तो आ रहा है लेकिन करप्शन निकलने के बावजुद जो कारियों आई है बहुत कीड़ी कीड़ी चलते हैं ऐसे चल रही है के यहां में में आपको बताओ कर मुझे एक एक बात आप बतायी कह कोई करप्शन बाहर के तो मोटे मोटे तोडवर यही माना जाए कि यह जो एक्ट बनाएोस तिर्फ कागा जोंपे ही बना है यह एक में एक चीज़ है कि अभी डर रहे हैं अगर यह बिल्कुल खतम हो जाएगा तो कोई डर रहे हैं आपको बता अभी कंजुमर का किसको किसको डर है किसी को नहीं है तो अब पात साल के बार इसका यह यालो ले कंजुमर जैसा यालूगा जन जोर जन ताकी में